Hello everyone, welcome all you to Study Endeavour channel. Study Endeavour channel में आप सभी का स्वागत है। आज है 15 जून 2020 CSC prelim quiz में आप सभी का स्वागत है। क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कर दीजिएगा, जहां आपको पीडीएफ डेली बेसिस पे मिलती है। दूसरा, स्टडी endeavour चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम जो ये सीरीज़ है अपटू प्रीलिम्स तक चलाने वाले हैं। तो पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जहाँ पे बताया गया है आपको कुछ यहाँ पे पेयर दिए गए हैं, आपको बताना है कि which one is correct. Okay, Naku La pass को बताया गया कि ये लद्दाख में है, नाथुला पास को बताया गया ये सिक्किम में है, बोमडिला पास को बताया कि ये अरुणाचल प्रदेश में है। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। नाकुला पास, ये ऑप्शन देख लीजिएगा, वीडियो पॉज करके आप आंसर जरूर दीजिएगा और जो आपका स्कोर होगा उसे कमेंट बॉक्स में बताएगा। देखिए, नाकुला पास ये लद्दाख में नहीं है, बल्कि ये सिक्किम में है। नाथुला पास सिक्किम में सही है, बोमडिला पास अरुणाचल प्रदेश में सही है। तो इस तरीके से दूसरा और तीसरा सही हो जाएगा, पहला गलत है तो बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नाकुला पास सिक्किम में है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अभी नेपाल और इंडिया का जो स्टैंड ऑफ हुआ था उसमें ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। और नाथुला, जेलिपला, नाकुला ये सिक्किम में, वहीं बोमडिला, दिहांग एंड दिफर पास अरुणाचल प्रदेश में, चांगला, खारदुंगला, लंकला, अहिल पास लद्दाख में है। प्लीज़ ये याद रखिएगा, क्योंकि इंडिया चाइना, इंडिया नेपाल का स्टैंड ऑफ चल रहा है एंड बाउंड्री लाइन पे ये passes very important, okay, strategically भी इंपॉर्टेंट है। यही रिवर नाइल के बारे में बताया जा रहा है, जहां आपके पास दो स्टेटमेंट दिए है, आपको बताना है कि which one is correct. Okay, पहला स्टेटमेंट दिया गया है कि जो ये रिवर नाइल है ये साउथ से, साउथ ऑफ द इक्वेटर से ओरिजिनेट होती है, अफ्रीका से पास होती है और फिर मेडिटेरियन सी में गिर जाती है। दूसरा, दूसरा स्टेटमेंट ये है कि अटबारा एक इसकी प्रिंसिपल स्ट्रीम है रिवर नाइल की। ओके, तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है, यहाँ पे करेक्ट पूछा गया है। ध्यान रखिए, कभी-कभी इनकरेक्ट भी पूछा जाता है, तो इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखिएगा। ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, एक बार नज़र ज़रूर डाल दीजिएगा। देखिए, अगर मैं ये साउथ ऑफ इक्वेटर से ओरिजिनेट होती है, ये सही है कि नहीं है, और मेडिटेरियन सी में गिरती है, ये भी सही है कि नहीं है। दोनों ही स्टेटमेंट सही है, क्योंकि जो इक्वेटर पे, साउथ ऑफ द इक्वेटर से ही ये रिवर ओरिजिनेट होती है। लेक विक्टोरिया का नाम सुना होगा आपने। लेक विक्टोरिया जो कि ट्राई जंक्शन पे है उगांडा, केनिया एंड तंजानिया के, ये ज़रूर याद रखिएगा। और अटबारा लेक इसकी एक प्रिंसिपल ट्रिब्यूटरी है, क्योंकि अभी हाल में ये न्यूज़ में था तो मैं बता देता हूँ आपको क्यों न्यूज़ में था। पहले तो मैं आपको इसका एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ। देखिए, रिवर नाइल दो जगह से ओरिजिनेट होती है। ओके, देखिए, पहले इसको रिवर नाइल नहीं कहा जाता। देखिए, white Nile and blue Nile दो अलग-अलग रिवर है, दो अलग-अलग सोर्सेज से इनका ओरिजिनेट होता है। देखिएगा, लेक विक्टोरिया से, लेक विक्टोरिया से वाइट नाइल निकलती है और वहीं लेक ताना जो कि इथोपिया में है, ये यहाँ से ब्लू नाइल निकलती है। ओके, और फिर ये खार्तूम जो कि सूडान की राजधानी वहाँ पे मिलती है और फिर ये नाइल रिवर कहलाती है जो कि इजिप्ट से होकर मेडिटेरियन सी में गिर जाती है। वहीं अटबारा दूसरी, ये तीसरी इनकी प्रिंसिपल ट्रिब्यूटरी है नाइल की और इस ये भी इम्पोर्टेंट है। अभी हाल में ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि इथोपिया ग्रैंड रेनेसे डैम बनाना बना रहा है इस इस नाइल पे, ओके, जो इनकी ब्लू नाइल है, और सूडान और इजिप्ट ये दोनों देश इसका विरोध करें क्योंकि आपको पता है, देखिए लास्ट में नाइल इन दो इन दो देशों से होके गुजरती है। अगर ये यहाँ पे डैम बनाएंगे तो यहाँ का जो पानी होगा वो कम हो जाएगा, ओके। और दूसरा ये भी है कि उगांडा भी अब उगांडा भी अब इस वाइट नाइल पे अब अपना डैम बनाना चाह रहा है और ये इसलिए भी न्यूज़ में था। तो आप ज़रूर याद रखिएगा ग्रैंड रेनेसे जो डैम है वो कहाँ है, लेक ताना कहाँ है, लेक विक्टोरिया किन किन के ट्राई जंक्शन पे है। और ये याद रखिएगा कि आपको अब ये बताइएगा कि यहाँ से आपको पता है कि इक्वेटर भी पास होती है, तो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा कि इक्वेटर कहाँ कहाँ से पास होके जा रही है, ओके। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा। ये थोड़ा एक्सप्लेनेशन थी जहां आपको दी गई है और एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। Blue Nile, Atbara and White Nile three major principal stream है इसकी, ओके। अब क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में बताया गया है, फॉरेन एक्सचेंज रिवर के सॉरी रिजर्व के बारे में बताया गया है यहाँ पे। इस तरीके का क्वेश्चन UPSC पहले भी पूछ चुकी है और इसलिए हम आपके लिए लेके आए हैं। हाल ही में इंडिया ने फाइव हंड्रेड डॉलर बिलियन को पार कर दिया है अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में, इसलिए हमने इसको न्यूज़ में रखा है, क्वेश्चन में रखा है। अब देखिएगा आपके पास स्टेटमेंट है कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में इंडिया का क्या क्या इंक्लूड होता है, या फॉरेन करेंसी एसेट, गोल्ड या रिवर्स ट्रांसपोजिशन विद आईएमएफ। तो आपको बताना है इन तीनों में से कौन से फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में इंक्लूड होता है। करेक्ट ऑप्शन बताना है, आपने अभी तक सोच दिया होगा और इसका आंसर आपने दे भी दिया होगा और इसका जो आंसर होगा ये तीनों ही सही हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। देखिए foreign currency asset, gold, reverse transposition, IMF जो आईएमएफ में होता है, ये तीनों ही सही है, ओके। सो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये थोड़ा एक्सप्लेनेशन है आपके पास, देखिए कौन कौन सी होती है, पहले तो ये देख लीजिए। Foreign currency asset, gold, SDR and reverse transposition with IMF, ये चारों की चारों फॉरेन करेंसी रिजर्व का पार्ट होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे मिशन टू सैटर्न के रिस्पेक्ट में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कि which one is correct. Cassini Huygens spacecraft, एक कैसिनी हाइजन एक स्पेसक्राफ्ट है, was the first to orbit the Saturn, first था जो जिसने ऑर्बिट किया सैटर्न को। Ganymede is the Saturn largest satellite, okay, या मून कह सकते हैं हम। तो आपको बताना है कि इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सी सही है, यहाँ पे सही बताया पूछा गया है। आपके पास ऑप्शन इस तरीके से है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। आई होप आपने वीडियो को पॉज करके आंसर दे भी दिया होगा। देखिए कैसिनी हाइजन स्पेसक्राफ्ट।
Was the first orbit the Saturn, ये तो सही है, बिल्कुल सही है। कैसिनी हाइजीन स्पेसक्राफ्ट जो कि नासा का है, ओके, और आउटर स्पेस को ये प्रोब करने के लिए है। और गैनीमेड आपको तो पता ही होगा, ये सैटर्न का नहीं बल्कि जुपिटर का है। और सैटर्न का जो इम्पोर्टेंट मून है, ये हम सैटेलाइट के हैं, वो तो टाइटन है ना, टाइटन है। और हाल ही में एक चीज़ न्यूज़ निकल के आई थी, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने बताया था कि सैटर्न के अब से सबसे ज़्यादा क्या है, मून है। ओके, पहले किसके थे, जुपिटर के थे, बट अब सैटर्न के हो गए हैं। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे याद रखनी थी। तो गैनीमेड तो गलत हो जाएगा, पहला सही हो जाएगा, ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा। ओके, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन आपके लिए यहाँ पे रखी गई है, प्लीज़ थोड़ा सा देखिएगा इसको, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इसमें दी गई है। ओके, अब चलिए आगे बढ़ते हैं। लाई, जो कि लास्ट क्वेश्चन हमारा, देखिए हम फिलहाल क्वेश्चन फाइव ही रख रहे हैं, आपकी रिस्पॉन्स पे हम चाहें तो क्वेश्चन को बढ़ा भी सकते हैं, but we need your response so that we can further modify our lecture. Okay, और इस पर्टिकुलर लेक्चर में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को हम ला सके। ओके, लाई जो कि एक फोक डांस है, ये रिसेंटली न्यूज में था, आपको बताना it is primarily associate with which of the following state, तो ये किस स्टेट से संबंध रखता है। ओके, तो पहला ऑप्शन है मिजोरम, दूसरा है नागालैंड, तीसरा है असम एंड चौथा है मणिपुर। ओके, तो आपको बताना है which one is correct. Okay, देखिए जो लाई है जो कि फोक डांस, फोक सॉन्ग है सॉरी, तो ये पता किससे रखता है, ये नागालैंड, इसका जो आंसर होगा वो नागालैंड होगा। Okay, it was in the news. Okay, और इस तरीके के जो जितने भी फोक सॉन्ग होते हैं, फोक डांस होते हैं, ये आपको याद रखने इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ओके, तो ज़रूर इन चीज़ों को याद रखिएगा, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। देखिए लाई मीन्स होता है, Lai means folk song in the Chokri language spoken by the Chakhesang tribe. अब आपको एक और चीज़ यहाँ पे रख, याद रखनी पड़ेगी, चाकसांग ट्राइब नागालैंड की होती है। तो दो, दो चीज़ें आपको यहाँ पे मिल गई। तो भले ही हमने क्वेश्चन फाइव ही रखे हैं, बट हम इसके अलावा बहुत सारी जानकारी आपको यहाँ पे दे रहे हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ये हमें मोटिवेशन देता है ताकि हम आपके लिए डेली बेसिस पे इस तरीके की क्विज लेके आएँ। और हम आपसे वादा करते हैं कि फोर अक्टूबर जहां आपका प्रीलिम्स है, इस पर्टिकुलर सीरीज़ को कंटिन्यू किया जाएगा। So thank you, thank you for the day.